हेलो स्टूडेंट, नमस्कार सभी को। तो शुरू करेंगे हम आज का टॉपिक जो है Testing. तो सबसे पहले मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। जो प्यार आपने सेड की सीरीज़ को दिया है या system analysis and design की वीडियोस को दिया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, इसलिए अब हम इस सीरीज़ को जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। और ये जो Testing वाला जो फेज़ है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसके अंदर हम कोशिश करेंगे कि चीज़ों को डिटेल के अंदर डिस्कशन करेंगे और किस तरह से एग्ज़ाम के अंदर क्वेश्चन आ रहे हैं वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो अगर आपको अच्छा लग रहा हो वीडियो तो प्लीज़ कमेंट करें, और नहीं भी लग रहे हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं Testing. तो Testing मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ को टेस्ट करना। मान लीजिए जैसे हम एक एग्जांपल के थ्रू चल ही रहे हैं, आप मार्केट के अंदर मोबाइल लॉन्च करना चाहते हो। जो शुरू से मेरे वीडियोस को देख रहा है उसको पता है मैं एक स्टैंडर्ड एग्जाम के थ्रू चल रहा हूँ कि एक्स वाई जेड की कंपनी है और आप चाहते हैं कि मार्केट के अंदर आप भी, आपकी कंपनी भी मोबाइल की कंपनी आए एक्स वाई जेड नाम से और कम्पीट करे। तो कोई भी सिस्टम या सॉफ्टवेयर जब मार्केट में आता है तो कंपटीशन करना होता है, और ऑब्वियसली बात है जब उसको कंपटीशन करना पड़ेगा और अगर वो दूसरे सॉफ्टवेयर और सिस्टम से कहीं ना कहीं पी-, अगर पीछे रहने का उसका कारण क्या रहेगा कि उसका परफॉर्मेंस सही नहीं है। तो किसी भी चीज़ का परफॉर्मेंस सही रहने का क्या तरीका होगा कि आप उसको मार्केट में उतारें, उससे ही पहले ही उसका निरीक्षण कर लिया जाए, इंस्पेक्शन कर लिया जाए या उसका टेस्ट कर लिया जाए। टेस्ट मतलब समझ गए, जैसे मोबाइल है आपका और आप चाहते हो कि एक्स वाई जेड कंपनी का जो मोबाइल है वो मार्केट के अंदर अच्छा कम्पीट करे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस ये जो मोबाइल है इसको Testing फेज से गुजारना पड़ेगा। Testing फेज का मतलब आम जो यूज़र क्या-क्या इनपुट इस मोबाइल में दे सकते हैं और क्या-क्या आउटपुट वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, उन सारे दौर से इस मोबाइल को गुजारना पड़ेगा, ताकि अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो, डिटेक्ट हो, तो कंपनी में से बाहर निकलने से पहले ही उसको करेक्ट कर ली जाए। नो डाउट कोई भी सिस्टम 100% तो एक्यूरेट नहीं होता है, पर कोशिश की जाती है कि उसको अप टू 100% बनाया जाए। ओके, ठीक है। तो हमेशा कोई भी सिस्टम और सॉफ्टवेयर मार्केट में आएगा उससे पहले उसको Testing फेज से गुजरना होता है। तो Testing क्या होता है देखिए, is a process of identifying correctness of software by detecting software bugs और एरर और डिफेक्ट। कुल मिला के इस process of identifying correctness of software, हम कोशिश करें, हम हमेशा क्या कोशिश करते हैं, जो भी सॉफ्टवेयर या सिस्टम हमारा मार्केट के अंदर आए वो करेक्ट तरीके से काम करे, सही तरीके से काम करे, डेटा सही जनरेट करे। और ये कैसे करेंगे, उसको Testing में लेके आएंगे बाय डिटेक्टिंग सॉफ्टवेयर बग्स और एरर्स। कोशिश करेंगे कि इसके अंदर जो भी बग्स है, एरर्स है, जैसे मोबाइल हैंग हो जाना, हीटअप हो जाना, फोटो सही नहीं लेना, ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम आती ही है। अगर आपने जो भी, अ, लोकल मोबाइल कंपनीज का अगर मोबाइल खरीदा हो और एक ब्रांडेड कंपनी के अंदर, यही तो डिफरेंस होता है कि ब्रांडेड कंपनी के अंदर अपने प्रोडक्ट को काफ़ी अच्छी से Testing दौर से उसको गुजारा होता है। ओके, तो अगर आप भी आपके प्रोडक्ट को चाहते हैं तो आपको Testing फेज उसके अंदर इम्प्लीमेंट करना ही पड़ेगा। ओके, तो चलिए अब हम वन बाय वन देखते हैं कि Testing के टाइप्स कौन-कौन से हैं। तो काफ़ी टाइप्स हैं, इसलिए मैं कोशिश करूंगा कि उसको मैं इस एक बोर्ड के अंदर फिट करने की। तो देखिए ये है टाइप ऑफ Testing, यहाँ पे आप चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, टाइप ऑफ Testing. तो यहाँ पे अलग-अलग तरह की Testing है, तो जो भी इंपॉर्टेंट Testing है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उनको हम डिटेल के अंदर डिस्कशन करेंगे और कोशिश मैं करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको QUESTIONS करा सकूं, उसके थ्रू ही आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएगी। ओके, तो टाइप ऑफ Testing हमारा दो तरह की है, मैनुअल Testing और ऑटोमेटिक Testing. तो जैसे नाम से आपको पता चल रहा है, मैनुअल Testing का मतलब क्या होगा, जो सारी चीज़ें हमें मैनुअली करनी पड़ती होगी, और ऑटोमेटिक Testing का मतलब हम टूल्स के थ्रू ऑटोमेटिकली सिस्टम की Testing कर सकते हैं। फिर मैनुअल Testing फिर से फर्दर डिवाइडेड है, तो ये Testing क्राइटेरिया अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग तरीके से दिया हुआ है। तो जो स्टैंडर्ड, अ, जो Testing ये कैटेगरीज है वो मैंने यहाँ पे लिख ली है आपको। ओके, तो मैनुअल देखिए, white box testing, black box testing और grey box testing. Manual testing आपकी तीन तरह में कैटेगराइज की गई है, व्हाइट बॉक्स, ब्लैक बॉक्स और ग्रे बॉक्स। व्हाइट बॉक्स और ब्लैक बॉक्स में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, तो अच्छे से समझना और बिल्कुल सिंपल है। वीडियोस को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, स्किप मत करना ये वीडियो भी और इसके बाद में जो भी वीडियोस आने वाले हैं। black box testing दो तरह की है, फंक्शनल Testing और non functional testing. Functional testing further चार तरह की, unit testing, integration testing, system testing और acceptance testing. फिर देखिए integration testing फिर चार तरह की या अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग तरीके से दे रखा है, big bang, bottom up, top down और मिक्स या सैंडविच Testing. फिर नॉन फंक्शनल है आपकी परफॉर्मेंस Testing, यूजेबिलिटी Testing और compatibility testing. Performance further categorize है load testing, stress testing, scalability testing, stability testing और परफॉर्मेंस Testing के अंदर बहुत सारे और फर्दर कैटेगरीज है। इसके अलावा भी आपके पास regression testing है जो मेंटेनेंस के अंदर आती है, जहाँ से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हम वन बाय वन देखेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट जो Testing है जो एग्जाम में आती है उनको हम डिस्कस करेंगे। बाकी Testing तो बहुत सारी तरीके की है। ओके, फर्दर स्टडी के लिए आप, अ, जो आपकी बुक्स है स्टैंडर्ड बुक्स उनको रेफर कर सकते हैं। तो चलिए वन बाय वन इस इनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं मैनुअल Testing.
मैनुअल Testing क्या होती है? ऐसी Testing जिसके अंदर हम किसी ऑटोमेटेड टूल का यूज़ नहीं करेंगे। ओके, जो मैनुअल Testing होगी वो ह्यूमंस द्वारा की जाएगी। ओके, तो मैनुअल Testing के अंदर फर्दर जो सबसे पहला हम ले रहे हैं वो है white box testing. तो white box testing बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सिंपल टॉपिक है, चलिए हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, वैसे नाम से ही पता चल रहा है white box testing का क्या मतलब है। तो व्हाइट बॉक्स मतलब ये है, इसके फर्दर नाम भी है, इसको आप ओपन बॉक्स भी कह सकते हैं, ग्लास बॉक्स भी कह सकते हैं, स्ट्रक्चरल बॉक्स भी कह सकते हैं, इंपॉर्टेंट है ये structural testing, क्लियर बॉक्स भी कह सकते हैं और ट्रांसपेरेंट Testing भी कह सकते हैं। इसका क्या मतलब है, मतलब हमने ऐसा नाम क्यों दिया, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ये समझने की कोशिश करते हैं हम थोड़ी सी। ओके, तो जैसे ये एक डिब्बा है, ओके, जहाँ से आप जैसे ऑर्डर करते हो ऑनलाइन अमेजन से कहीं से भी, तो मान लीजिए किसी ने गिफ्ट मंगाया है, किसी ने किसी के लिए, आपने हो सकता है आपकी गर्लफ्रेंड के लिए गिफ्ट भेजा है। ओके, और जो पार्सल कौन लेके आता है, जो डिलीवरी बॉय होता है वो पार्सल जो आपके पैकेट को दे के जाएगा। ओके, अब क्या होगा देखिए, क्या वो डिलीवरी बॉय इस पार्सल के अंदर या इस गिफ्ट के अंदर क्या रखा हो, क्या वो देख सकता है क्या? नहीं देख सकता है। इस पार्सल के अंदर या इस पैकेट के अंदर क्या गिफ्ट रखा हुआ है कौन देख सकता है? जो आपकी फ्रेंड है वही उसको ओपन अप करके देख सकती है। ओके, तो अगर इस बॉक्स के अंदर जो कंटेंट पड़ा हुआ है अगर वो कोई देख सकता है तो इस बॉक्स को हम क्या बोलेंगे, व्हाइट बॉक्स। और अगर इस बॉक्स के अंदर जो कंटेंट है कोई नहीं देख सकता है तो इसे हम क्या बोलेंगे, black box. Okay, white box black box समझ में आया? अगर इसके अंदर कोई कंटेंट रखा हुआ है अगर उसे हम देख सकते हैं तो वो क्या कहलाएगा, व्हाइट बॉक्स। और नहीं देख सकते हैं, हिडन है, उसको हम क्या बोलेंगे, ब्लैक बॉक्स। तो अभी हम सबसे पहले जो डिस्कस कर रहे हैं कौन सा कर रहे हैं, व्हाइट बॉक्स डिस्कस कर रहे हैं। ओके, जिसके अंदर क्या होगा, इस बॉक्स के अंदर जो कंटेंट है वो विजिबल है सभी को। अब यहाँ पे बॉक्स क्या है, कंटेंट क्या है, इसका सिग्निफिकेंस समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे बॉक्स क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आपका सिस्टम। क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, सिस्टम, या आप क्या बोल सकते हैं, सॉफ्टवेयर। ओके, और इसके अंदर कंटेंट क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इस सिस्टम को बनाने के लिए आपने जो फंक्शंस यूज किए, जो ग्लोबल वेरिएबल्स यूज किए, जो लोकल वेरिएबल्स यूज किए, जो क्लासेस यूज की, जो ऑब्जेक्ट्स यूज किए, जो भी आपने प्रोग्राम कोड यूज किया है, क्या है यहाँ पे कंटेंट मतलब प्रोग्राम कोड। जो भी प्रोग्राम कोड आपने यूज किया है अगर वो विजिबल है सभी को तो उसे हम क्या बोलेंगे, व्हाइट बॉक्स बोलेंगे। तो Testing को हमने कैटेगराइज किया है। white box testing के अंदर क्या होगा, जो भी Testing कर रहा है वो क्या है, आपके कोड को भी देख सकता है। तो ये ध्यान रखना आपको, white box testing कौन करता है, डेवलपर करता है, ये ध्यान रखना। white box testing कौन करता है, डेवलपर करता है। Developer do white box testing, developer द्वारा white box testing की जाती है। तो थोड़ा हम समझने की कोशिश करते हो और फर्दर डिटेल के अंदर देखिए।
जब भी एक डेवलपर एक प्रोग्राम बनाएगा, एक सॉफ्टवेयर बनाएगा, उसको क्या करेगा, Testing टीम के पास भेजेगा। ओके, जैसे ये डेवलपर है और वो उसको कैसे भेजे, कहाँ भेजेगा, Testing टीम के पास भेजेगा। यहाँ समझने की कोशिश करना। तो डेवलपर क्या करेगा, सबसे पहले इसने जो प्रोग्राम बनाया है, मान लीजिए इसने ये प्रोग्राम बनाया है, ये, ये सिस्टम बनाया, सिस्टम मान लेते हैं, डेवलपर ने एक सिस्टम बनाया, तो इस सिस्टम के हर एक जो कोड है उसको लाइन बाय लाइन में क्या करेगा, टेस्ट करेगा। कौन करेगा, डेवलपर करेगा, और खुद इसकी क्या करेगा, Testing करेगा। हाँ, जो मैंने प्रोग्राम बनाया है, जो मैंने सिस्टम बनाया है, वो सही तरीके से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। ओके, और फिर वो क्या करेगा, इसको Testing करेगा, चेक करेगा, हाँ यहाँ पे सब कुछ सही है, लाइन बाय लाइन पूरे इंटरनल कोड को चेक करेगा, फंक्शन को करेगा, वेरिएबल्स को करेगा, जो भी इसने जिस टाइप की कोडिंग यूज की है। फिर वो क्या करेगा, इस तरह की Testing को हम क्या बोलेंगे, white box testing. इस तरह की Testing को क्या बोलेंगे, white box testing. और अब ये जो white box testing है, अब ये जो कोड है या सिस्टम है उसको क्या करेगा डेवलपर, किसे भेज देगा, टेस्टर को भेज देगा। किसे भेज देगा, टेस्टर को भेज देगा। तो अब ये व्हाइट बॉक्स है, ये किसके पास आ गया, आपके टेस्टर के पास आ गया। ओके, डेवलपर क्या करेगा, इसकी white box testing करेगा। White box testing मतलब इंटरनल कोड और सबको चेक करेगा, टेस्ट करेगा और देखेगा कहीं प्रॉब्लम तो नहीं है, और उसके बाद किसे भेजेगा, टेस्टर को भेज देगा। टेस्टर कौन होते हैं, जो दूसरे जो एम्प्लॉय होते हैं जिनको पर्टिकुलर Testing के लिए यूज कर रखा होता है, उनका काम ही है कि जो भी कोड आया, सिस्टम आया, उसको टेस्ट करना। अब वो टेस्टर क्या करेंगे, इसकी Testing करेंगे। वो क्या देंगे, यहाँ से इनपुट प्रोवाइड करेंगे और यहाँ पे आउटपुट चेक करेंगे। एक तो एक्सपेक्टेड आउटपुट होगा और एक एक्चुअल आउटपुट होगा, दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है उससे उनको पता चल जाएगा कि हाँ जो हम एक्सपेक्ट, जो एक्चुअल आउटपुट आना चाहिए था या जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो एक्चुअल आउटपुट से डिफरेंट है। तो इस तरह की जो Testing है, जो टेस्टर करेगा उसे हम क्या बोलेंगे, black box testing. ध्यान रखना, white box testing डेवलपर करेगा और जो फिर टेस्टर के पास जो आएगा वो जो Testing करेगा उसे हम क्या बोलेंगे, black box testing बोलेंगे। क्यों कि वो क्या करेगा, यहाँ से जो एरर है, बग्स है, उनको क्या करेगा, डिटेक्ट करेगा। जो भी इसमें प्रॉब्लम है उनको क्या करेगा, डिटेक्ट करेगा। वो कोड के अंदर छेड़छाड़ नहीं करेगा। ऑब्वियसली बात है, टेस्टर अगर कोड के अंदर कोई छेड़छाड़ की और फिर से प्रोग्राम डेवलपर पर पास गया तो उसको आइडेंटिफाई करने की प्रॉब्लम होगी ना, क्योंकि कोड तो इसने किया है, इसको सारी चीजें पता है कि भाई मैंने किस जगह कौन से वेरिएबल का यूज किया है। तो जो टेस्टर है आपका black box testing करेगा, ये बोलेगा कि ये है लिस्ट लीजिए सर, और यहाँ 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 इस प्रोग्राम के अंदर यहाँ यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, प्लीज इसे करेक्ट कीजिए। तो क्या करेगा ये टेस्टर, इस ये जो सिस्टम है इसको किसे पास कर देगा वापस, डेवलपर को पास कर देगा कि भाई आपका ये पार्सल पकड़िए, ये सिस्टम पकड़िए और इसके अंदर ये जो लिस्ट है यहाँ है, इस जगह प्रॉब्लम आ रही है, प्लीज करेक्ट। तो ये वापस कहाँ जाएगा, डेवलपर के पास जाएगा। डेवलपर फिर से एक राउंड वापस क्या करेगा, white box testing करेगा और फिर से किसे दिया जाएगा, ये टेस्टर को दिया जाएगा। टेस्टर फिर से black box testing करेगा, फिर से कहीं प्रॉब्लम निकलती है, फिर से डेवलपर को बोलेगा कि भाई यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, आप आपके कोड को सही कीजिए। इस तरीके से प्रोसेस क्या चलता रहेगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा, डेवलपर white box testing और टेस्टर black box testing करेगा। तो अभी हम किसकी बात करें, white box testing. क्यों? क्योंकि जो कोड किसने लिखा है, डेवलपर टीम ने लिखा है, तो उसी को पता होगा ना कि भाई मैंने किस जगह कौन से वेरिएबल्स का यूज किया, स्टाइल्स का यूज किया, इसलिए कौन करेगा, ये डेवलपर करेगा। तो ओके, तो देखिए क्या लिखा हुआ है white box testing के अंदर, also known as open box, glass box, structure हमने देख लिया। It test internal coding and infrastructure of software. ये क्या करेगा, इंटरनल कोडिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर को क्या करता है, चेक करता है। कौन करता है, आपके white box testing के अंदर। तो अब हम आगे चलते हैं फर्दर इसी के अंदर। तो white box testing की ये टेक्निक्स है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपको इनको एज इट इज याद रखना है। ओके, आपको क्या करना है, इनको याद रखना पड़ेगा। Statement coverage, branch coverage, conditional coverage, multiple condition coverage, basis path testing, path testing या बेसिस पाथ testing एक ही है, फ्लो ग्राफ नोटेशन जिसको कंट्रोल फ्लो ग्राफ भी बोलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, अभी हम डिस्कस करेंगे, लूप Testing और डेटा फ्लो Testing. तो यहाँ पे अभी हम जो कंट्रोल फ्लो ग्राफ है उसको डिटेल के अंदर डिस्कशन करेंगे। तो स्टेटमेंट कवरेज क्या है, देखिए बिल्कुल सिंपल सा, अगर आप देखेंगे कि white box testing के अंदर हम क्या करते हैं, ये जो हमारा सिस्टम है, सॉफ्टवेयर है, उसको यहाँ से क्या करते हैं हम इनपुट प्रोवाइड करते हैं और यहाँ से हम क्या देखते हैं, आउटपुट देखते हैं। और इनपुट आउटपुट हम चेक करेंगे कि अंदर वाली साइड ये कोड के अंदर कैसे कैसे फ्लो कर रहा है और फिर जो हमारे पास आउटपुट आ रहा है किस तरीके से बाहर आ रहा है। ये हम किसमें देखते हैं, white box testing के अंदर, क्योंकि इंटरनल पार्ट में विजिबल होता है। इंटरनल पार्ट विजिबल का यही मतलब है कि जो कोड सेक्शन है हम देख सकते हैं या डेवलप जो डेवलपर वो देख सकता है। तो जो आपने कोड लिखा वहां पे जो भी स्टेटमेंट है उन सब की Testing करना, इसका मतलब क्या है, statement coverage, branch coverage, condition coverage, multiple condition. इसका क्या मतलब है, कंडीशन का मतलब जब भी आप कोड लिखते हैं तो ऑब्वियसली बात है कोई कंडीशन तो होगी होगी। कैसे होगी, if X is greater than Y, ये आपकी एक कंडीशन है। तो अगर x कंडीशन y से बड़ी है तो आप क्या करोगे, इसके जस्ट पास वाला कोड एग्जीक्यूट करोगे, वरना एल्स पार्ट करके ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट करोगे। तो ये आपका कौन सा कवरेज हो गया, कंडीशन कवरेज, ओके। और ये वाला कौन सा हो गया आपका, ब्रांच कवरेज। और हो सकता है एक कोड के अंदर एक से ज़्यादा कंडीशंस भी हो सकती है, मल्टीपल कंडीशन, जिनको हमने डिटेल के अंदर जब हमने यूएमएल टाइप पढ़ा था वहाँ पे एक एग्जांपल लिया था, उसके अंदर हमने देखा था, ओके। बेसिस पाथ Testing का मतलब है कि जो कोड है किस तरीके से वर्क कर रहा है। तो अभी हम कंट्रोल फ्लो पढ़ेंगे, उसमें आपको ज़्यादा समझ में आएगा ये वाली टर्म। एक और टर्म होती है लीनियरली इंडिपेंडेंट पाथ, तो उसमें हम देखेंगे। लूप Testing मतलब हो सकता है इसके अंदर कोई लूप का यूज हुआ हो तो उसकी भी Testing करना। डेटा फ्लो मतलब आपका डेटा हो किस तरीके से फ्लो कर रहा है, कहाँ से यहाँ से लेके यहाँ, या इस पूरे प्रोग्राम के अंदर कैसे कैसे जंप कर रहा है हर एक स्टेटमेंट के ऊपर। तो ये जो पार्ट्स है अगर आप देखोगे मोटे तौर पे तो पूरा का पूरा white box testing को ही बताता है और इंटरनल कोड को वन बाय वन टेस्ट कैसे करते हैं ये चीज़ समझाता है। तो इसके अंदर जो टॉपिक है वो अभी हम डिस्कस करेंगे, कंट्रोल फ्लो ग्राफ। तो जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है, कंट्रोल फ्लो ग्राफ। तो चलिए क्या है इसका मतलब, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, ये सारी चीज़ें हम एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेता हूँ। देखिए क्या है एग्जाम्पल, मैं ऐसे ही एग्जाम्पल ले रहा हूँ। ए इक्वल टू मान लीजिए फाइव है और बी इक्वल टू क्या हो गया, b, b equal to b star a minus one. ऐसे ही कोई मैंने क्या ले लिया, स्टेटमेंट ले लिया, ओके। तो हो सकता है बी कहीं ऊपर वाले से डिफाइन कर रखा हो इसको, या आप ले लीजिए b equal to a star a minus one. तो एक छोटा सा प्रोग्राम दे रखा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी नंबरिंग कर देंगे वन और टू, और इसको हम ग्राफ के थ्रू रिप्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कौन सा है, ए इक्वल टू फाइव, तो सबसे पहले कौन सा एग्जीक्यूट हो रहा, फर्स्ट स्टेटमेंट। उसके बाद कौन सा एग्जीक्यूट होगा, सेकेंड वाला स्टेटमेंट। तो ये कोड दिया हुआ है ये वाला, इसका कंट्रोल फ्लो ग्राफ कौन सा है, ये इसका कंट्रोल फ्लो ग्राफ है। सबसे पहले फर्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है, उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है। बिल्कुल सिंपल है, वापस समझते हैं। A equal to five, B equal to A star A minus one. तो सबसे इनको नंबरिंग कर दिया वन टू, तो सबसे पहले फर्स्ट वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है, उसके बाद सेकंड वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो रहा है। चलिए एक और एग्जांपल के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। और ये इसका क्या है, C F G, control flow graph. क्या सिग्निफिकेंस है क्या नहीं, इसका हम फर्दर देखते हैं ना। हम्म, फिर देखिए एक एग्जांपल एक और मैं ले लेता हूं, जैसे if A is greater than B, okay, तो मान लीजिए C इक्वल टू हो गया आपका सिक्स, else c equal to seven, और next statement c equal to c star c। ये आपका कोई कोड है आपको दिया हुआ है। ओके, ये कोड दिया हुआ है आपको। तो मैं वापस इसको, और आपको क्या बनाना है इसका कंट्रोल फ्लो ग्राम ग्राफ क्यों बना रहे क्यों नहीं बना रहे आगे जाके आपको अभी समझ में आ जाएगा। ओके, तो सबसे पहले अगर आपको कोई कोड दे रखा हो तो आपका क्या काम है, इनकी क्या करना है, नंबरिंग वन टू थ्री और फोर। और अब कोशिश कीजिए इसको ग्राफिकल रूप के अंदर आप कैसे बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले कौन सा स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, फर्स्ट वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ बना रहा हूं मैं one, if A is greater than B, अगर ए बी से बड़ा है तो कौन सा कोड एग्जीक्यूट होगा, सेकेंड, और अगर ए बी से बड़ा नहीं है तो कौन सा एग्जीक्यूट होगा, थ्री। तो यहाँ पे एक चीज समझ में आ रही है आपको, ये क्या है आपका कंडीशनल स्टेटमेंट है। कंडीशनल मतलब यहाँ पे कंडीशन दी होगी और यहाँ से हमेशा एक से ज्यादा रास्ते होंगे। क्या होंगे, एक से ज्यादा रास्ते। तो यहाँ पे देखिए दो रास्ते हैं, या तो ये वन से टू पे जंप करेगा या वन से थ्री पे जंप करेगा। ओके, तो या वन से या तो ये टू पे जंप करेगा या वन से कहाँ जंप करेगा, थ्री पे जंप करेगा। कैसे पता चला मेरे को, इस कंडीशन को आप क्या कर दीजिए, सबसे पहले फॉल्स कर दीजिए। चलिए, क्या ए बी से बड़ा है क्या, नहीं है। मान लीजिए इसकी वैल्यू आप कर दीजिए चार, क्या ए है, नहीं, इसको करने से कुछ होगा नहीं, खैर इसको आप ये रहने दीजिए छः। मान लीजिए ए की वैल्यू ले लीजिए आप तीन और चार की बी की वैल्यू ले लीजिए आप चार, क्या ए बी से बड़ा है, नहीं है, तो ये एक से कहाँ जंप करेगा, तीन पे, तो एक से कहाँ जंप करेगा, तीन पे। अब मान लीजिए यहाँ पे उल्टी कर लीजिए चार और तीन, क्या ए की वैल्यू बी से बड़ी है, हाँ चार तीन से बड़ा है, तो कहाँ जंप करेगा, दो पे। ओके, और इसके बाद ये कहाँ जंप करेगा, मान लीजिए दो पे आ गया और दो के बाद क्या तीन एग्जीक्यूट करेगा, नहीं करेगा, क्योंकि ये कंडीशन तो अब चेक ही नहीं करेगा ना, या तो फर्स्ट के बाद सेकंड जाएगा या फर्स्ट के बाद थर्ड जाएगा। अगर सेकंड एग्जीक्यूट किया तो उसके बाद डायरेक्ट ये फोर्थ पे जंप करेगा। कहाँ जंप करेगा, फोर्थ पे जंप करेगा। तो यहाँ से सेकंड से कहाँ जाएगा, फोर्थ पे। और अगर मान लीजिए फर्स्ट के बाद ये थर्ड पे गया तो फिर कहाँ जंप करेगा, फोर्थ वाले पार्ट पे। तो कहाँ जंप करेगा, फोर्थ वाले पार्ट पे। तो ये क्या है, कॉन्टेक्ट कंट्रोल फ्लो ग्राफ है किसका, ये जो आपको कोड दिया हुआ है इसका। तो देखिए समझने की कोशिश करिए, बिल्कुल सिंपल है और अभी हम बहुत सारे एग्जाम्पल देखेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल सिंपल है। आपको एक कोड दिया हुआ है और आपको इसका कंट्रोल फ्लो ग्राफ बनाना है। क्यों बनाना है, क्यों नहीं बनाना, वो इसलिए बनाते हैं हम ताकि हम इसका क्या डिटरमाइन कर सकते हैं, साइक्लोमेटिक कॉम्प्लेक्सिटी। यहाँ लिख लिए, it is use to Identify cyclomatic complexity of program. तो हम इसको साइक्लोमेटिक कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड आउट करने के लिए यूज करते हैं किसका, कंट्रोल फ्लो ग्राफ का। ओके, तो सबसे पहले वन के बाद टू या वन के बाद थ्री, टू के बाद फोर पे जाएगा, थ्री के बाद फोर पे जाएगा और ये क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से कंट्रोल फ्लो ग्राफ क्या समझ में आया होगा और white box testing क्या है आपको समझ में आया होगा। तो अब साइक्लोमेटिक कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है इसको हम डिटेल के अंदर देखेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, क्योंकि UGC NET exam और इसरो एग्जाम है, नीलिट वाले एग्जाम है, इसके अंदर इसके क्वेश्चंस आते ही आते हैं। ओके, तो अगर आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें तो ये वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। तब तक हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और थैंक यू।
Thank you.